ओबेसिटी या मोटापन इस सदी की सबसे बड़ी बीमारी है और ये बीमारी बढ़ती चली जा रही है हम रोज लोगों को देखते हैं जो ओवरवेट हैं और ओबीज हैं मोटापन इतना भयंकर रूप धारन कर चुका है कि वन थर्ड पॉपुलेशन वर्ड की ओबीज है और मोर देन 50% पीपल आर ओवरवेट मोटापन के साथ ओबेसिटी के साथ बहुत सारी बीमारियां आती हैं जैसे हार्ट की बीमारी, जोडों की बीमारी, कैंसर होना बट ये कुछ कम लोग जानते हैं कि मोटापे के साथ हमारा लिवर भी अफेक्ट होता है यूं तो लिवर की कोई भी बीमारी मोटापे के साथ आ सकती है बट सबसे कॉमन है फैटी लिवर फैटी लिवर और ओबेसिटी की जो जीजन्स हैं, हाई इंसुलिन रेजिस्टेंस वो कॉमन है इसलिए हर पेशेंट और हर व्यक्ति जिसका वेट जादा है उसको फैटी लिवर निकलना बहुत कॉमन है फैटी लिवर जनरली बहुत सिम्टम्स प्रिड्यूस नहीं करता इसलिए आदमी को पता नहीं चलता कि उसको लिवर की खराबी है धीरे धीरे दशकों के उपड़ यह हमारे लिवर को डैमेज करता है और हैपेटाइटिस और सिर्योसिस जैसी तकलीफ पैदा हो सकती है सिर्योसिस के बाद लिवर फेल हो जाना और लिवर ट्रांस्प्रांटेशन की जरूरत बहुत सारे मरीज्यों को परती है इसलिए fatty liver को हम ignore नहीं कर सकते fatty liver का क्या इलाज है सबसे important इलाज life style improve करना है जिसमें weight reduction है weight reduction हम dieting और exercise और अन्य कुछ medication endoscopic procedures या surgery से achieve कर सकते है अगर हमें लगता है कि fatty liver से हमारा liver damage हो रहा है तो बहुत सारी दवाया अब science में है जो हमारे liver को help कर सकते है और यह ध्यान रखिए prevention is the best key lifestyle improvements are still the best medications for treatment of fatty liver disease Thank you